तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ whatsapp की तरफ से एक नया अपडेट आया है या नए फीचर को ऐड होने वाला है। whatsapp अपने नए अपडेट में एक नया फीचर को ऐड करने वाला है, जिसके लिए उन्होंने एक ट्वीट करके बताया है कि ये नया फीचर आने वाला है। दोस्तों ये नया फीचर क्या है और कैसे आप यूज़ कर पाएंगे, क्या आपका फ़ायदा होने वाला है, तो उसके बारे में बताने वाला हूँ। दोस्तों सबसे पहले दोस्तों बता दूँ, whatsapp के नए पॉलिसी, प्राइवेसी पॉलिसी आने के बाद कितने लोगों ने whatsapp के साथ बहुत कुछ हो रहा था, बहुत लोग छोड़ के भी जा रहे थे। उसके बाद whatsapp अपने, अपने सिक्योरिटी के लेवल को अपडेट करता गया और नए नए प्राइवेसी फीचर को ऐड करने लगा, लाइक अ लिंक का डिवाइस और लॉग आउट का डिवाइस, जिसके लिए मैंने डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है। अगर आपको नहीं पता whatsapp में लिंक का डिवाइस क्या होता है, लॉग आउट डिवाइस क्या होता है, उसके लिए मैंने डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है, जिसका लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा, चाहे तो आप देख सकते हैं। दोस्तों आज उन्होंने एक नया फीचर को ऐड करने के लिए उन्होंने बताया है, आज ट्वीट करके बताया है। whatsapp की officially beta website W B beta dot info में उन्होंने एक अपना ट्वीट करके उन्होंने ये बताया है कि whatsapp एक नए फीचर को लॉन्च करने वाला है, जिसका नाम है self destructing photos. मतलब ये क्या चीज़ है सेल्फ डिस्ट्रक्टिंग फोटो? दोस्तों self destructing photos like ये डिसअपीयरिंग मैसेज के हिसाब से है। जैसे आपने देखा होगा दोस्तों प्री, प्रीवियस ईयर में एक फीचर को ऐड किया गया था whatsapp की तरफ से, डिसअपीयरिंग मैसेज। तो दोस्तों डिसअपीयरिंग मैसेज में होता क्या था, पर्टिकुलर टाइम बाद वो मैसेज डिलीट होता जाता था, दोनों तरफ से मैसेज डिलीट हो जाता था। सेम इसी की तरह अब उन्होंने इमेज के लिए रखा गया है डी self destructing photos. मतलब इसका सबसे अच्छा फ़ायदा क्या है दोस्तों, ये बहुत ही सिक्योरिटी लेवल का है फोटोज़ है। इसकी सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप ये किसी मोबाइल पे इनेबल करके आप किसी को शेयर करते हैं तो उसके बाद क्या होगा कि अगर वो बंदा उसकी फ़ोटो लेना चाहेगा या उसका स्क्रीनशॉट लेना चाहेगा तो स्क्रीनशॉट नहीं ले सकता, उसको कहीं शेयर भी नहीं कर सकता और वो आपको फ़ोटो आपकी गैलरी में भी नहीं दिखने वाली। मतलब वो फुली सिक्योर्ड रहेगी और कुछ टाइम बाद वो ऑटो डिलीट हो जाएगी, जितना उन्होंने टाइम डेल सेट कर रखा होगा और उस टाइम बाद वो डिलीट हो जाएगी। लाइक इंस्टाग्राम डायरेक्ट फीचर की जाए तो उन्होंने जो कि बताया, मैं यहाँ पर आपको ट्वीट लगा के दिखा रहा हूँ, तो मैं आपको यहाँ पर पढ़ के भी बता देता हूँ। दोस्तों ये ट्वीट आप देखेंगे whatsapp की तरफ से जो ट्वीट है, यहाँ पर उन्होंने लिखा है WhatsApp is working on self destructing photo in future update. मतलब आने वाले अपडेट में वो सेल्फ डिस्ट्रक्टिंग का फोटोज़ का ये फीचर को लॉन्च करने वाली है दोनों ही प्लेटफॉर्म पे, एंड्रॉयड और आईफोन पे।
यहाँ पर आपको बताया गया है।
गया है कि सेल्फ डिस्ट्रक्टिंग जो फोटो है, self destructing photos can not be export from WhatsApp. मतलब जो कि साफ साफ मैंने बताया, अगर आपको फोटो को देखना होगा सेल्फ डिस्ट्रक्टिंग, डिस्ट्रक्टिंग फोटो को, तो सिर्फ आप पर्टिकुलर चैट पे ही देख पाएंगे, आप उसको गैलरी में एक्सेस नहीं कर पाएंगे या कहीं भी उसको सेव नहीं कर पाएंगे। और उसके बाद दोस्तों वहाँ लिखा है WhatsApp did not implement a screenshot detection for self destructing photo. मतलब आप उसका स्क्रीनशॉट भी नहीं ले पाएंगे दोस्तों। ये चीज़ उन्होंने क्लियरली कर दी है। और एक चीज़ और दोस्तों, अगर आप उस चैट से बाहर आ जाएंगे और फोटो को destructing photo self destructing enable करके भेजा गया है तो वो फोटो भी वहाँ से रिमूव हो जाएगा। लाइक स्नैपचैट चैट की तरह वो फोटो वहाँ से डिलीट हो जाएगा।
आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों ये स्क्रीनशॉट्स भी लगा के रखे हुए हैं जो आपको दिख रहे होंगे। मैं इसको यहाँ पर ले लेता हूँ, स्क्रीन रिकॉर्ड कर देता हूँ तो आपको वहाँ पर दिखता रहेगा। जो जो चीज़ें मैंने आपको बताई ये सब दिख जाएंगी। ये आप देखेंगे स्क्रीनशॉट आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे। फर्स्ट स्क्रीनशॉट में दिख रहा है नीचे टाइमर का इनेबल आपको दिख रहा होगा, टाइम इनेबल करके ऐसा दिखेगा। देन फोटो सेंड हो जाएगा तो ऐसा दिखेगा। एंड अगर आप उसका कुछ करना चाहेंगे, स्क्रीनशॉट या सेंड करना चाहेंगे तो आपको वहाँ एरर मैसेज भी आ जाएगा। तो ये ऐसे वर्क करेगा। आप यह देखेंगे पहली फ़ोटो में दिखा गया है कि कैसे वो आपको दिखने वाला है। तो प्लाई का ये बहुत ही अच्छा फीचर है जो आने वाला है सेल्फ डिस्ट्रक्टिंग फोटो का, डी स्ट्रक्चरिंग फोटोज़ का दोस्तों, जो मैंने आपको बताया। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ like ज़रूर करें। अगर आपको लगता है कि मेरी वीडियो में कुछ कमी है, अगर आपको पसंद नहीं आई तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली आपको जवाब दूंगा दोस्तों। और अगर आपको लगता है कि मेरी वीडियो में कुछ दम है तो प्लीज़ इसको शेयर भी ज़रूर करें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ये बटन आपको यहाँ पर दिख भी रहा होगा। और आप मुझे चाहें तो इंस्टाग्राम और फेसबुक भी फॉलो कर सकते हैं, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।